कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने चौकीदार चोर है कि अपने बयान को न सिर्फ वापस ले लिया है, बल्कि सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दाखिल कर इस पर खेद भी जताया है। राहुल गांधी के इस यू टर्न पर यूपी के डिप्टी सीएम Keshav Prasad मौर्य क्या सोचते हैं, उनसे बात करते हैं। राहुल गांधी ने अपना बयान वापस ले लिया है।
देखिए, श्री राहुल गांधी जी के बारे में पहले भी कहा करता था, राफेल का मतलब है राहुल गांधी फेल। वह जो आरोप माननीय नरेंद्र मोदी जी भारत के प्रधानमंत्री जी के ऊपर लगा रहे थे, वो अपनी कांग्रेसी संस्कृति के अनुसार कि अगर उनकी सरकार होती है तो उनकी सरकार में बिना कमीशन खोरी के, बिना भ्रष्टाचार किए कोई काम नहीं होता था। वही चीज़ उन्होंने सोचा कि मोदी जी के नेतृत्व वाली सरकार में भी होगा। मोदी जी तो एक संत हैं, एक फकीर की तरह हैं। उनको अगर उपहार में भी कुछ मिलता है तो वो गरीब बेटियों की शादी के लिए खर्च कर देते हैं, अनुसूचित वर्ग के भाइयों बहनों के परिवार के उत्थान के लिए खर्च कर देते हैं। सियोल से पुरस्कार मिला तो उसको नमामि गंगे को समर्पित कर देते हैं। और माननीय नरेंद्र मोदी जी के ऊपर पहले तो इन्होंने आरोप लगाया, आज इनको माननीय सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष माफ़ी मांगना पड़ा। तो मैं बहुत इसे समझता हूं कि कांग्रेस के मुंह पर यह करारा तमाचा है। निश्चित तौर से उद्देश्य से माफ़ी मांगनी चाहिए और उनको तो कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा देना चाहिए। श्री राहुल गांधी जी, मैं अभी वायनाड के बारे में नहीं जानता हूं, लेकिन अमेठी से निश्चित तौर से हार रहे हैं। दो अध्यक्ष जो मोदी जी के विरोध की राजनीति करते हैं, एक राहुल गांधी जी अमेठी से हार रहे हैं, दूसरे सपा अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव जी आजमगढ़ से हार रहे हैं। मायावती जी तीसरी नेता हैं जो विरोध कर रही हैं, लेकिन वो चुनाव नहीं लड़ रही, अन्यथा वो भी हारती। और राष्ट्रीय लोकदल के जो अध्यक्ष हैं अजीत सिंह जी, वह मुजफ्फरनगर से हार रहे हैं। आ, मेरे पास मुजफ्फरनगर की तो सूचना है और अमेठी और आजमगढ़ मैं स्वयं दौरा करके आया हूँ। मायावती जी का और अखिलेश यादव जी का जो गठबंधन है, ये गठबंधन फेल हो चुका है। इस गठबंधन की हवा निकल गई है। इस गठबंधन को कोई महत्व नहीं दे रहा है। इस गठबंधन को खोजने से प्रत्याशी नहीं मिल रहे।
तो यूपी के डिप्टी सीएम Keshav Prasad मौर्य का कहना है कि राहुल गांधी को पूरे देश से माफ़ी मांगना चाहिए और उन्हें कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। कैमरा पर्सन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, प्रयागराज।